कोरोना से सुरक्षित रहें, घर में ही रहें, मास्क पहनें, काढ़ा पीएं कभी तो सिर्फ नीम की पत्ती का ही काढ़ा पी लें ताकि आपकी स्वाद सिग्र ही वापस लौट आए कभी तो अद्रक, दालचीनी, लौग और तुलसी पत्ता का काढ़ा पीएं ताकि इसमेल वापस आ जाए कोरोना की दवा डॉक्टर के परामर्श से ही जरूर लें ताकि कोरोना वाइरस का खात्मा हो जाए भोजन तो पेट भर कर दिन में तीन बार अवस्य करें ताकि कोरोना सरीर को कमजोर न कर पाए अरे हाँ भाप लेना न भूलें ताकि आक्सीजन लेने में तकलीफ ना हो सेधा नमक का इस्तमाल जरूर करें यह स्वास्थ के लिए लाबदायक है मीठा तो कम ही खाएं टेंसन में न रहें ताकि सुगर का अलग से आक्रमन न हो खुस रहें, मस्त रहें, ब्यस्त रहें कपालभाती, अनुलोम विलोम और भस्त्री का प्रणयाम करें ताकि आक्सीजन सिलिंडर की आउसेक्ता न पड़ें रात को गरम दूद में कच्ची हल्दी उबाल कर अवस्य पीएं ताकि अच्छी नींद सोएं और सरीर को पौश्टिक्ता प्रणान हो प्रत्यक आहार और पे गरम गरम ही खाएं या पीएं ताकि स्वास्थ वर्धक आहार और पे ही शरीर में प्रवेश करें दिन में दो या तीन उबले अंडे भी खाएं ताकि शरीर मजबूत रहें उप्रोक्त सभी आहार और पे तथा प्रणायाम अवस्य करें ताकि कोरोना वाइरस का खात्मा हो जाएं प्रभू की कृपा असीम है अतह प्रभू को प्रणाम तथा नाम जाप कर अपने वक्त को गुजारें प्रभू की कृपा बड़े बुजूर्गों का असिरवाद छोट का प्यार ही खुशाहाल जिन्दगी का सहारा है पीतरों पुर्वजों को भी न भूलें उन्हें भी प्रणाम करें सेनेटाइजर करना भी न भूलें और आत्मे विश्वास भी न खोएं बस शुरक्षित रहें डिस्टेंस बनाए रखें स्वास्थ रहें और कोरोना वाईरस को वाई वाई कर दें अलविदा कर दें धन्यवाद हे प्रभू आपकी कृपा असीम है आपको अनुभव करने की हर प्राणी आपको अनुभव कर पाए ऐसी बुद्धी हर प्राणी के अंदर दें ओम शांटी